नमस्कार, मैं Dr. Suresh Parihar, मानसिक स्वास्थ्य नशा मुक्ति विशेषज्ञ और Psychological Counsellor, आप सभी के साथ एक बहुत ही खास सिद्धांत माइंड से संबंधित शेयर करने जा रहा हूँ और ये है, जानिए कैसे हम अपने माइंड का उपयोग करके अपनी गरीबी को दूर कर सकते हैं। गरीबी के ऊपर काम करने वाले जो हमारा मनोविज्ञान है उसके खास सिद्धांत को हम आज इस वीडियो के माध्यम से समझेंगे। दोस्तों, ये सिद्धांत बहुत उपयोगी सिद्धांत है क्योंकि हमारा जो माइंड है वो माइंड एक सर्वोत्तम स्थिति पर हो सकता है ट्रेनिंग के द्वारा। उसको अगर हम ट्रेंड करें तो वो माइंड सर्वोत्तम स्थिति पर हो सकता है। और ये जो, जो एक क्षमता है ये लगभग सभी लोगों के अंदर हो सकती है, जो लोग भले गरीब हो, भले वो अमीर हो, भले वो किसी भी धर्म से हो, किसी भी जाति से हो। जैसे कि बाबा साहब अंबेडकर जी ने भी कहा है कि बुद्धि का विकास यानी माइंड का जो विकास है वो हर एक इंसान का सर्वोत्तम और एक आखिरी जो लक्ष्य होना चाहिए। क्यों ना हम उन सब लोगों के माइंड की विकास की बात करें, वो लोग कैसे अपने माइंड का विकास करें जो लोग गरीबी के द्वारा परेशान हैं, गरीबी के द्वारा वो आर्थिक मार झेल रहे हैं, वो आर्थिक परेशानियों का जो सामना है वो कर रहे हैं, उनको कैसे बाहर निकाला जाए। आइए इसी पर आधारित जो मनोविज्ञान है उसकी एक संक्षिप्त चर्चा करें। दोस्तों, ये मनोविज्ञान है, ये टिका है पावर ऑफ पॉसिबिलिटी के नाम के एक सिद्धांत पर कि पावर ऑफ, ऑफ पॉसिबिलिटी यानी कि जो संभव है उसकी ताकत, संभावनाओं की ताकत, हिंदी में इसको कह सकते हैं। संभावनाओं की ताकत जो है वो ताकत अल्टीमेटली माइंड की ताकत है। माइंड जो है वो उत्साह में काम करता है, बहुत अच्छा काम करता है, वो जोश में काम करता है। उसको अगर कुछ संभावनाएँ दिखेगी तो वो बहुत ज़्यादा अच्छा काम कर सकता है। और हमें क्या करना है कि हमें अभी माइंड के विकास पर ही बात करनी है। दोस्तों, जो गरीब परिवार है, जो परिवार आर्थिक रूप से कमज़ोर है, जो परिवार आर्थिक रूप से अच्छा नहीं कर पा रहा, जिस परिवार को आर्थिक रूप से ऊपर उठाने की आवश्यकता है, उस परिवार को अपने माइंड पर काम करना पड़ेगा। अपने जितने भी प्रकार की जो परेशानियां हैं उस परेशानियों का निवारण करना होगा या फिर उस परेशानियों को एक्सेप्ट करना होगा, यानी स्वीकार करना होगा। जिस चीज़ों को हम बदल नहीं सकते उनको हम स्वीकार कर लें और जिसको हम बदल सकते हैं उसको बदलने का कोशिश करेंगे, लेकिन सभी को एक साथ नहीं है।
सबसे बड़ी जो परेशानी क्या है, आपकी हजारों लाखों परेशानियाँ होगी, उसमें से सबसे बड़ी परेशानी क्या है? अगर आपको ये लगता है कि बड़ी परेशानी ये है कि आर्थिक जो साधन नहीं है हमारे पास, जहाँ से रुपये पैसे आए, जहाँ से इतना खर्चा आए कि हमारे घर का खर्चा आराम से निकल जाए, दो रुपये बचे भी और उससे क्या हम अपने परिवार के बारे में कुछ नया भी सोच पाएँ, तो वो चीज़ नहीं है तो आपको अल्टीमेटली कोई एक बिजनेस की या फिर रोजगार की या फिर आपको एक इनकम के सोर्स की आवश्यकता है और उसके ऊपर अगर हम काम करें और मनोविज्ञान से सोचें तो दोस्तों आपको तीन प्रकार के स्टेप्स लेने हैं अपनी ज़िंदगी में। आपको किस प्रकार से स्टेप्स लेने हैं, उसमें सबसे पहला जो स्टेप्स है वो बहुत ज़्यादा उपयोगी है, बहुत ज़्यादा कारगर है और वो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी स्टेप्स है। और वो स्टेप्स ये है कि आप अपने माइंड को, अपने मन को हर रोज़ ये विश्वास दिलाइए, आप उसके अंदर एक ऐसा विश्वास पैदा कीजिए कि संभव है। यानी आप भले कितनी भी गरीबी के अंदर जी रहे हो, उस गरीबी से बाहर निकलना संभव है। उस गरीबी से बाहर निकल के आप इस स्थिति में आ जाओ कि आप रुपयों पैसों के बारे में सोचो ही ना, रुपये पैसे अपने आप आए, आप बहुत अच्छा काम कर रहे हो, आप सिर्फ अच्छा काम करने के लिए अपनी ज़िंदगी को जियो। ये स्थिति बहुत ही आसानी से हो सकती है, बहुत ही आराम से हो सकती है और ये सब संभव है। आप अपने माइंड को हर रोज़ एक दिन, दो दिन, पाँच दिन, दस दिन हर रोज़ समझाओ, सुबह समझाओ, दोपहर समझाओ, शाम को समझाओ। बहुत से लोगों की जो कहानियाँ हैं, उनका जो जीवन है, वो आप अपने जीवन के साथ में जोड़कर समझाओ, लेकिन अपने माइंड को समझाओ समझाओ कि सब कुछ संभव है और ये पहला और सबसे ज़्यादा ज़रूरी स्टेप्स है दोस्तों। आइए अब हम दूसरे स्टेप्स की ओर आगे बढ़ें और वो स्टेप्स ये है कि आप अपनी एक दिमागी शुरुआत कीजिए, आप अपने माइंड से शुरुआत कीजिए। आपका जो माइंड है वो काम करना स्टार्ट कर जे कर जाए कि मैं किस प्रकार से गरीबी से बाहर निकलूंगा। आप भले कोई रोजगार की तरफ जा रहे हो तो उसके लिए आपको जिस प्रकार का रोजगार आपको लेना है उस वो काम सीखना पड़ेगा, या फिर आप अगर खुद का काम कोई करना स्टार्ट कर रहे हो तो आपको उस खुद के काम के प्रति एक हल्की सी समझ अपने माइंड के अंदर बनानी पड़ेगी। आपके माइंड के अंदर जितने अच्छे विचार उस काम के संबंधित आना स्टार्ट हो जाएंगे, ऐसे मान के चलो कि वो आपकी एक दिमागी शुरुआत हो गई। जैसे ही आपकी दिमागी शुरुआत होती है, आपका जो काम है वो ज़मीनी हकीकत पर आने के लिए जो है बेताब होने लग जाता है। तो यहाँ पर आप तीसरा स्टेप काम में लीजिए और वो तीसरा स्टेप ये है कि आपका पहला ज़मीनी कदम, दोस्तों, उसी के साथ दुनिया बदल गई थी जब एक इंसान ने पहला कदम चांद पर रखा। उसी के साथ दुनिया ने ये कहा कि ये संभव हो गया है। तो दोस्तों, पहले कदम के साथ में चीज़ें संभव हो जाती है। आप अपना, अपनी गरीबी को मिटाना चाहते हो, उसके लिए आपका जो पहला कदम है, जो ज़मीनी कदम हो, जिसके द्वारा आपकी दुनिया बदले, भले कि अगर कोई रोजगार का कदम है, कुछ और चीज़ का कदम है, तो आप कोई एक प्रोडक्ट से संबंधित कोई दुकान खोलना चाहते हो तो उसका जब आप पहला पहला ऑर्डर, आपके पास कोई कस्टमर आया और आपने पहला सामान जब बेचा है, उसी के साथ में आपका पहला कदम हो जाता है। या फिर आप अपनी दुकान के बारे में सोचना स्टार्ट किया, भाई उसका पोस्टर जो है वो मैं ऐसे ऐसे बनाऊं, कॉपी पर आपने सिर्फ उसका नोट किया, यहाँ पर उसका लोगो आएगा, ये उसका नाम रहेगा, ये ये पोस्टर आपने किसी डिजाइनर को दिया कि ये कंप्यूटर में बनाकर इसका एक फ्लेक्स निकालो, तो आपको पहला कदम हो जाता है। तो इस प्रकार से आप अगर अपना पहला कदम रखते हो तो उसी के साथ में आपकी एक नई शुरुआत हो जाती है। आप ऐसे कदम रखते जाएं और आपका ये जो रास्ता है वो बहुत ही आसानी से पार हो जाएगा। और ये सब संभव है। गरीबी से बाहर निकलना और गरीबी से बाहर किसी को निकालना, ये दोनों बहुत ही ज़्यादा आसान है, बहुत ही ज़्यादा संभव है। ये बात और ये विश्वास हर एक समाज को अपने दिमाग में डालना चाहिए और अपने आसपास के सभी लोगों की मदद करनी चाहिए। आओ हम एक नई शुरुआत करें और इस प्रकार से सोचना और इसको अमल में ना जो लाना है वो शुरू करें। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो उसको आप लाइक कर सकते हो। आप हमें अपनी बातों को या आपके विचारों को आप कमेंट सेक्शन के द्वारा पहुंचा सकते हो और आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। माइंड से संबंधित हर प्रकार की जानकारी आपको इस चैनल पर मिलेगी। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you. जय हिंद, जय भारत।